अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back Xpacademy.com, जहां पर आप step by steps Microsoft Office Urdu जुबान में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेसन के अंदर मैं आपको रिप्लेस के बारे में बताने जा रहा हूं। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने लास्ट लेसन के अंदर देखा, इससे पिछले लेसन के अंदर हमने देखा कि हम किसी चीज, किसी वर्ड को फाइंड आउट कैसे करते हैं अपने वर्ड के अंदर। फर्ज करें हम एक बुक टाइप कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी इसकी एग्जांपल दी थी। अब उस बुक्स के अंदर मेरे पास मोर मोर देन 500 पेजेस हैं, उनके अंदर एक वर्ड हमने मिस्टेक कर दिया है, वो वर्ड था इमेज या पिक्चर। अब उसको पिक्चर से मुझको इमेज करना है, अगर इमेज था मैंने उसको पिक्चर करना है। क्या लाइक this आप समझ गए होंगे मेरा कहने का मतलब। इस तरह के वर्ड्स जो आपको चेंजिंग करने थे, आपने उनकी जगह पर कोई और वर्ड टाइप करना है या चेंज करना है। अब डेफिनेटली 500 पेजेस की जो एक बुक आप बना रहे हो या आप वर्ड का कोई डॉक्यूमेंट्स बना रहे हैं, उसके अंदर तो अब आपका बहुत टाइम वेस्ट होगा उसको एडजस्टमेंट करने में। तो इसका बेहतरीन तरीका क्या है, वर्ड ने हमें एक ऑप्शन दिया है जिसको कहा जाता है फाइंड एंड रिप्लेस। आप उस वर्ड को फाइंड करो, आप देखो क्या इसी वर्ड को आप चेंज करना चाहते हो, फिर आपको रिप्लेस कर दो। ठीक है, तो इसके लिए स्टार्ट करते हैं लेसन। मैं वापस अपना वही पिछले वाला सबक निकालूंगा, यानी कि पीछे वाला ही फाइल निकालूंगा फाइंड के नाम से जो मैंने बनाई है। अब इसके अंदर हमारे पास जो वर्ड है वो क्या है, पिक्चर। अब इस पिक्चर को मैं ये चाहता हूं अपने पास इमेज करना चाहता हूं, यानी कि मेरे पास दो तीन पेजेस के अंदर जहां जहां पिक्चर टाइप हुआ हुआ है, अगर आप देखें यहां पे मुख्तलिफ जगह पर पिक्चर आपके पास ये टाइप हुआ होगा, जहां जहां आपके पास ये वर्ड पिक्चर है वहां वहां पे आपके पास वर्ड इमेज लिखा हुआ आ जाए। तो अब इसका क्या मेथड है, क्या तरीकाकार है, इसके लिए हमको अगेन फाइंड एंड रिप्लेस की ऑप्शन को उठाना होगा। इसके लिए जो शॉर्टकट यूज की जाती है वो है कंट्रोल एच। आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एच इंटर करोगे तो आपके पास रिप्लेस की शॉर्टकट ओपन होकर सामने आ जाएगी। मैंने वर्ड सेलेक्ट किया पिक्चर और आप चले जाएं सीधा रिप्लेस के ऊपर। अब यहां पे देखें, पहले मैंने क्या किया था, अगर मैं यहां पे अगेन फाइंड के ऊपर क्लिक कर दूं तो पिक्चर ऑलरेडी यहां पर मौजूद है। क्यों मौजूद है? क्योंकि इस लेसन के अंदर मैंने इसको सिलेक्ट किया है ऑलरेडी, यानी कि आप जिस वर्ड को यहां से सिलेक्ट कर देते हो और फिर आप फाइंड के ऊपर क्लिक कर डालते हो, वही वर्ड आपके सामने इधर लिखा हुआ आ जाता है। अदरवाइज दूसरी जो ऑप्शन है उसके लिए आपको क्या करना होता है, यहां पर आकर वही वर्ड टाइप कर देना होता है। देखिए मैंने यहां पर वर्ड टाइप कर दिया पिक्चर, ठीक है। तो दूसरी ऑप्शन मेरे पास क्या है, आपके पास इधर टाइप करने की है। अगर आप इसे टाइप नहीं करना चाहते हो, मैं आपको फिर बताता चलूं, आप इस वर्ड को सिलेक्शन दे दें। सिलेक्शन देने के बाद आप जस्ट फाइंड के ऊपर आप क्लिक करना है। अब यहाँ पे तो मेरे पास जस्ट फाइंड ओपन हो रहा है, ठीक है। ये बताता है मेरे पास क्या है, वर्ड पिक्चर आपने सेलेक्ट किया हुआ है। जब मैं इधर आईने के ऊपर क्लिक करूंगा तो इसको भी सर्चिंग इसकी स्टार्ट करेगा। लेकिन अगर आप यहां पर आ जाएं, देखिए आपके पास ड्रॉप डाउन एरो बना हुआ है, अगर आप इसे क्लिक कर दें तो यहां से मजीद ऑप्शन आ जाएंगे। अदरवाइज अगर आप यहां पे देखें, जैसे मैंने क्लिक किया, आपको कहता है क्या करूं, मैं इसे रिप्लेस करूं, गो टू करूं, एडवांस फाइंड करूं, क्या करूं, मुख्तलिफ किस्म के आपको ये ऑप्शन बता रहा है, ठीक है। इसी तरह से अगर आप यहां पे चले जाएं, रिप्लेस के ऊपर क्लिक कर दें तो देखिए आपके पास ये बॉक्स ओपन होकर सामने आ जाएगा। अब मैं अगर इसको बंद कर देता हूं तो इसके ऊपर क्लिक कर दूं तो देखिए मेरे पास जस्ट ये बॉक्स ओपन होकर आ गया। अब ये साइड वाली विंडो मेरे पास नहीं है। यहाँ पे मैं जस्ट आपको फर्क बता रहा हूं यहां से रिप्लेस करने का और इधर से फाइंड के इस जगह पे क्लिक करने से। तो आपके पास अब ये आ चुका है। वर्ड क्या आपने सेलेक्ट किया हुआ है, पिक्चर। अब आप ये चाहते हो इस पिक्चर की जगह पे आपके पास यहां पर इमेज आ जाए, उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहां पर टाइप कर डालें, मैंने इमेजेस टाइप कर दिया यहाँ पे। अब मसला क्या है, मेरे पास दो तीन अल्फाज ऐसे हैं जिनको मैं चेंज करना चाहता हूं, तो उसके लिए फिर आपको क्या करना होगा, पहले आप उसको फाइंड करोगे, फाइंड नेक्स्ट। अगर आपको ये वाला पिक्चर नहीं चाहिए था तो फाइंड नेक्स्ट पे चले जाएं, तो बता देगा ये पिक्चर है। अब इसको रिप्लेस कर दें, जैसे मैं इसको रिप्लेस कर देता हूं ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पिक्चर के ऊपर चला गया है। अगर हम इधर से यहां से पीछे जाएं तो देखें हमारे पास जिधर पिक्चर वर्ड था वहां पर इमेज आ चुका है, क्लियर। और ये अब एक एक के ऊपर जा रहा है, आहिस्ता आहिस्ता से आगे जा रहा है। फिर कहता है फाइंड नेक्स्ट, मैं इसे कहता हूं ठीक है इसे भी रिप्लेस कर देना, इसको भी रिप्लेस कर दो आप, ठीक है, और इसको भी आप रिप्लेस नहीं करना चाहते, चले नहीं करना चाहते, मैंने इसको छोड़ दिया, हाँ इसको रिप्लेस कर दें आप। और कहता है अब आपके पास जो वर्ड पिक्चर है या जो भी आपने इधर वर्ड टाइप किया है वो खत्म हो चुका है, आप इसे येस कर दें जी, हमें और नहीं चाहिए, डेफिनेटली नो कर देता हूँ, सॉरी मैंने येस कर दिया था। अब आप देखें यहाँ पर भी आपके पास इमेज है जबकि यहाँ पे पिक्चर है। नीचे आ जाएं और यहाँ पे भी I think आपके पास इमेज आ जाएगा, और इसके बीच में I think कि हमने एक जगह पर इसी वर्ड को छोड़ दिया था, वो ये रहा पिक्चर, ठीक है। अब मैं ये चाहता हूं जहां पर ये यूजिंग लिखा हुआ है या आपके पास कुछ और वर्ड हो सकता है, जैसे आपके पास ये क्विक लिखा हुआ है, मैं कहता हूं यहां पर ब्राउन लिखा हुआ आ जाए और होल डॉक्यूमेंट्स के अंदर जितना ही मेरा डॉक्यूमेंट्स है इसके अंदर तमाम यही अप्लाई हो जाए। तो इस मतलब हम फाइंड के ऊपर क्लिक कर देंगे, आपके पास फाइंड वर्ड कर रहा है और यहां पर आकर मैं इसे रिप्लेस कर देता हूं। देखिए यहां पर भी वही चीज है, मैं कहता हूं जहां पे आपके पास क्विक नजर आए वहां पर आप ऐसा करना, इसे ब्राउन का नाम दे देना, मैंने इसको ब्राउन का नाम दे दिया और इसको रिप्लेस ऑल कर दें।
जैसे मैंने इसको रिप्लेस ऑल किया, आपको बता देगा वर्ड के अंदर ये अल्फाज कितने थे, 20 थे, हमने उसको रिप्लेसमेंट उसकी बना दी है। क्या आप इससे मजीद कंटिन्यू करना चाहते हो, मैं यस कर दूं तो क्या आएगा, अब आपके पास तो कोई वर्ड ही नहीं है जिसको हम आगे तलाश करें, क्योंकि वो क्विक जो है हम ऑलरेडी तलाश कर चुके हैं। ओके कर दें इसे। तो अब आप इधर आकर देखें यहाँ पे, तो आपके पास ये देखिए, ये क्विक ब्राउन की जगह, क्विक की जगह पर ब्राउन लिखा हुआ आ चुका है। अब जहां जहां क्विक लिखा हुआ था वहां वहां आप ब्राउन वर्ड को पाएंगे। अब वापस मैं इधर आ जाता हूं और कुछ एडवांस ऑप्शन को देख लेता हूं रिप्लेस के अंदर, ठीक है। इधर आ जाए फाइंड के अंदर, आपके पास एडवांस में क्या है, फाइंड है, रिप्लेस है, ये तो दोनों ऑप्शन आप कर चुके हैं। गो टू क्या है, ठीक है, गो टू में क्या होता है, आप किसी पेज नंबर के ऊपर जाना चाह रहे हो। लेट से हमारे पास पेज है, हम पेज नंबर 2 पे जाना चाह रहे हैं, आप 2 टाइप करें और इसे गो टू कर दें। अब ये आपको पेज नंबर 2 लेकर आ चुके हैं। आप देखें आपके पास क्या कहता है, 2 ऑफ 2। यहां पर आए देखें एंड में क्या कहता है, पेज 2 ऑफ 2, ठीक है। अब वापस आप 1 के ऊपर जाना चाह रहे हो, आप 1 के ऊपर चले जाएं, आप इसे गो टू कर दें तो वापस ऊपर लेके चल जाएगा। इस तरह से आपके पास मुख्तलिफ जहां पर जो भी आपको दिखाई दे रहे हैं ऑब्जेक्ट्स, आप उनके मुताबिक चल सकते हो, ठीक है। लेट्स से मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूं। मैं कहता हूं मुझे लाइन पे जाना है, लाइन नंबर मुझको 8 पे जाना है, मैं इसे गो टू कर देता हूं। अब देखिए आपका माउस जहां पर होगा वो लाइन नंबर 8 होगी। अब मेरे पास ये जो लाइन है, ये मेरे पास लाइन नंबर मेरी 8 है डॉक्यूमेंट्स की। वापस अपने माउस के ऊपर ले जाता हूं। अब गिन लेते हैं 1 2 3 4 5 6 7 और ये 8, ठीक है। तो ये आपको 8 लाइन के ऊपर लेकर चला गया है। इसी तरह से वापस आप इधर आ जाएं, मजीद एडवांस के ऊपर चले जाएं, गो टू के ऊपर चले जाएं। तो गो टू क्या करता है, आपके पास जम्प्स लगाता है, या आप किसी बुक मार्क के ऊपर, कमेंट्स के ऊपर। अब इसमें से बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो मैंने अभी तक आपको बताई नहीं है, क्योंकि अभी हमारे लेसन शुरू हुए हैं। आहिस्ता आहिस्ता से हम इनको स्टडी करते जा रहे हैं। जैसे जैसे हम इनको स्टडी करेंगे, एक मरतबा फिर मैं आपको एंड में जाकर ये फाइंड की ऑप्शन अगेन बता दूंगा, ठीक है। इस तरह से वापस आप फाइंड के पीछे आ जाएं, यहाँ पर मोर ऑप्शन आती है, आप मोर ऑप्शन के ऊपर चले जाएं। अब मोर ऑप्शन में क्या होता है, अब आपके पास यहाँ पर केस मैच भी कर सकते हो। आप कहते हो ब्राउन वही ढूंढ कर लाओ जिसका आपके पास ऐसा केस हो, ठीक है। फाइंड होल वर्ड करना चाहते हैं या आपके पास मुख्तलिफ किस्म की इधर ऑप्शंस आती हैं, इनमें से जिस ऑप्शन को आप टिक करेंगे वो ऑप्शन आपके पास इधर यूज होकर आ जाएगी। क्लियर डियर स्टूडेंट्स, ये तो था आज का हमारा लेसन फाइंड। तो फाइंड और रिप्लेस के अंदर क्या ऑप्शन है, फाइंड से आप क्या करते हो, किसी चीज को सर्च करते हो, तलाश कर देते हो, ठीक है। देन रिप्लेस के थ्रू आप उसे क्या करते हो, उसके ऊपर आप चेंजिंग कर देते हो, उस वर्ड को आप चेंज कर देते हो इन द होल डॉक्यूमेंट्स। अगर वो 100 पेजेस का है, 1000 पेजेस का है या आधे पेज का है, जितना भी है, आप उसके अंदर इस ऑप्शन को यूज कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये तो था आज का हमारा लेसन। मजीद मालूमात और अपडेट के लिए विजिट कर सकते हैं आप हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com, जहां पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको free online step by step सिखाए जाते हैं। एंड में एक टेस्ट लेने के बाद आपको Xpacademy.com की तरफ से एक सर्टिफिकेट भी इशू किया जाता है, जिसकी हार्ड कॉपी बजरिया TCS आपके बताए हुए एड्रेस के मुताबिक आपको भेज दी जाती है।
इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, अगर आप इन वीडियोस की कंप्लीट डीवीडी कलेक्शन हासिल करना चाहते हैं उसके लिए आप हमें अभी हमारी हेल्पलाइन पे कॉल कर सकते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर है 0343-9017779, या आप हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल करने के लिए हमारा एड्रेस है xpacademy@ymail.com, या आप हमें स्काइप पे ज्वाइन कर सकते हैं। स्काइप पे ज्वाइन करने के लिए हमारा एड्रेस है XP Academy। डियर स्टूडेंट्स, अपनी दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट लेसन में फिर मिलते हैं, उस वक्त तक के लिए अपना भी ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होते हैं मजीद मालूमात के साथ। उस वक्त तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।